आईए अपको करवा चोथ की कहानी सुनाते हैं बहुत समय पहले की बात थे एक सावकार के साथ बेटे थे और उनकी एक बहन थी जो करवा थी सभी साथो भाई अपनी बहन से बहुत ब्यार करते थे यहां तक की वे पहले उसे खाना खिलाते और बाद में स्वयम खाते थे एक बार उनकी बहन ससुराल से माय के आई भी थी साम को भाई जब अपना ब्यापार व्योसाय बंद कर घर आये तो देखा उनकी बहन बहुत ब्याकुल थी सभी भाई खाना खाने बैठे और अपनी बहन से भी खाना खाने का आगरह करने लगे लेकिन बहन ने बताया कि उसका आज करवा चोत का निरिजल ब्रत है और वह खाना सिर्फ चंद्रमा को देखकर उसे और देखकर ही खा सकती है चुकी चंद्रमा अभी तक नहीं निकला है इसलिए वा भूप प्यास से ब्याकुलोव उठी है सबसे छोटे भाई को अपनी बहन की आलाद देखी नहीं जाती और वा दूर पीपल के पेंड पर एक धीपक जलाकर चलनी की ओट में रख देता है दूर से देखने पर वा ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे चतूरती का चांद उदित हो रहा है इसके बाद भाई अपनी बहन को बताता है चांद निकल आया है तुम उसे अर्द देने के बाद भोजन कर सकती हो बहन खुशी के मारे सिंडियों पर चड़कर चांद को देखती है उसे अर्दे देकर खाना खाने बैट जाती है वह पहला टुकडा मुह में डालती है तो उसे चीक आ जाती है दूसरा टुकडा मुह में डालती है तो उसमें बाल निकल आ जाता है और जैसे ही तीसरा टुकड़ा मुवें डालने की कोजिस करती है तो उसके पती का मृत्यू का समचार उसे मिलता है वह बोखला जाती है उसकी भावी उसे सच्चाई का अगत कराती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हुआ करवा चोट का ब्रत गलत तरीके से टूटने के करण देवता उसे नराज हो गया है और उन्होंने ऐसा किया है सच्चाई जनने के बाद करवा निश्चे करती है कि वह अपने पती का अंतिम संसकार नहीं होने दीगी और अपने साथित्तों से उन्हें पुनर जनम डिला कर रहेगी वह पूरे एक साल तक अपने पती का सोगे पास बैठी रहती है उसकी देखभाल करती है उसके उपर उगने वाली सुई नुमा घास को एक अत्रित कर लेती है एक साल बाद फिर करवा चौत का दीन आता है उसकी सभी भाविया करवा चौत का ब्रत रखती है जब भाविया उससे अशिरवात देने आती है तो प्रतेक भावि से यम सुई ले लो पी अ सुई दे दो मुझे भी अपनी जैसी स्वागिन बना दो ऐसा आगरह करती है लेकिन हर भार भावि उसे अगली भावि से आगरह करने का कहकर चली जाती है इस प्रकार जब छटे नंबर की भाविया आती है तो करवा से उससे यही बात दोराती है यह भावि उससे बताती है कि चुकी सबसे चोटे भाई की वज़ा से उसका ब्रत तूटा था अता हो उसकी पत्नियों यह होआ सकती है वह तुमारे पती को दोबारा जीवित कर सकती है इसलिए जब होआ आये तो तुम उसे पकड़ लेना और जब तक नहीं छोड़ना जब तक वह तुमारे पती को जिंदा नहीं ऐसा कहकर वह चली जाती है सबसे अंत में छोटी भावी आती है करवा उनसे भी अस्वागीन बनने का अगरह करती है लेकिन वह टाल मटोल करने लगती है इसे देखकर करवा उन्हें जोर से पकड़ लेती है और अपने सुभा को जिंदा करने के लिए कहती है भावी उसे छुडाने के लिए उसे नोचती है, खसोटती है लेकिन करवा नहीं छोड़ती है अंत में उसकी तपस्या को देख भावी पसीच जाती है और अपनी छोटी उंगली को चीर कर उसमें से अमरित निकाल कर उसके पती के मुह में डाल देती है करवा का पती तुरन स्री गणेश स्री गणेश कहता हुआ उठ बैटता है इस प्रकार परभु की किरपा से उसके छोटे भावी के माध्यान से करवा को अपना सुहाग वापिस मिल जाता है हे श्री गणिश मा गवरी जिस परकार करवा का चिर सुहागिन का वर्दान आपसे मिला है वैसे ही सब सुहागिन को मिले और यह कहानी इसी के साथ